जय हिंद। आपके अपने चैनल न्यू स्टडी 24 के BRAHMASTRA SERIES में आज हम कार्बनिक रसायन और उसके उपयोग के बारे में बताएंगे और बताएंगे BPSC दरोगा एंड अदर कंपटीशन में कितना मार्क का पूछा जाता है। तो वीडियो को आप लास्ट तक वॉच कीजिए। आप सबसे पहले हमारा प्लान समझिए कि आपको ये वीडियो क्यों देखना चाहिए। इस वीडियो में हम आपको क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का पूरा पूरा एनालिसिस करके बताते हैं, जिससे कि आपको समझने में सुविधा मिले और आप वही चीज़ पढ़ सके जो आपको पढ़ना चाहिए। हार्ड वर्क किसे कहते हैं और स्मार्ट वर्क किसे कहते हैं, थोड़ा समझिए। एक कहानी के माध्यम से हम थोड़ा समझाएंगे। तो आप वन टू थ्री में तो पढ़े होंगे, हमें याद है कि हम वन क्लास में एक कहानी पढ़े थे, खरगोश और कछुआ की कहानी। आज हम स्मार्ट वर्क और हार्ड वर्क कछुआ और खरगोश की कहानी से आपको समझाते हैं। हार्ड हार्ड वर्क तो वो हो गया जैसे आप आपको BPSC पढ़ना है तो क्या करते हैं आप, सबसे पहले मार्केट में गए, लूसेंट जो भी बुक मिले, लूसेंट या क्वेश्चन बैंक आप लिए और उसको पढ़ना शुरू किए। पढ़ते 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 एक बार ख़त्म किए, दो बार ख़त्म किए, तीन बार ख़त्म किए, एग्जाम दिए एक बार दो बार, एग्जाम में निकल ही नहीं रहा, दो मार्क एक मार्क से छट रहा है। क्यों छट रहा है, कभी आप सोचे? वो है कि आप हार्ड वर्क कर रहे हैं इसीलिए। और स्मार्ट वर्क क्या होता है आप थोड़ा ये समझाते हैं। स्मार्ट वर्क का मतलब हो गया कि आप क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का सबसे पहले एनालिसिस कीजिए। पढ़ने से पहले यदि आपको पाँच दस दिन मेहनत करना पड़ता है तो कोई दिक्कत नहीं है, पाँच दस दिन मेहनत कीजिए, क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का पूरा पूरा एनालिसिस कीजिए। एनालिसिस करने से आपको ये पता चलेगा कि हमको क्या चीज़ पढ़ना है और क्या चीज़ छोड़ना है। BPSC यही चीज़ देखता है कि आपको क्या चीज़ छोड़ना है। पढ़ाई का कोई अंत नहीं है, पढ़ाई एक समंदर की तरह है और समंदर की एक खेवैया एक इंसान है। यदि हम सही दिशा में, किनारे की दिशा में यदि नहीं तैरेंगे और समुंदर के ही दिशा में तैरेंगे तो कभी किनारा ही नहीं मिलेगा। तो इसीलिए सबसे बड़ा काम होता है कि हमको किनारे की तरफ तैरना है। अब किनारा कौन है? सिलेबस ही आपको किनारा बताता है, क्वेश्चन बैंक ही आपको किनारा बताता है कि आपको क्या चीज़ पढ़ना चाहिए और किसको छोड़ देना चाहिए। समझ गए? और यहाँ हम खर कछुआ और खरगोश की कहानी से आपको समझाना चाह रहे थे। देखिए, कछुआ खरगोश की कहानी में देखे थे कि कछुआ धीरे धीरे चाल से चल रहा था, लेकिन फिर भी कछुआ क्या हुआ, विजय कछुआ हुआ और खरगोश हार गया। क्यों? क्योंकि खरगोश तो चला, जोश तो उसमें उतना ही था, जुनून पकड़ा दो दिन चार दिन खूब, जैसे कि जुनून पकड़ा, कुछ देर चलने के बाद वो थक गया, सो गया।
लेकिन कछुआ निरंतर चलते रहा। और BPSC जो है वो निरंतर चीज़ है। आप यदि चार घंटा पढ़ते हैं कोई दिक्कत नहीं है, चार घंटा ही पढ़िए, लेकिन वो कंटिन्यूटी बना रहना चाहिए, रेगुलरिटी। उसके लिए आपको थोड़ा बहुत दिक्कत होगा, थोड़ा दोस्ती यारी सब छोड़ना पड़ेगा। यदि आप चाहते हैं तो थोड़ा बहुत तो अपने आप से सेटलमेंट कर सकते हैं ना, क्योंकि यदि आप सफल होना चाहते हैं, सफलता ऐसे किसी को मिलता नहीं है। हलवा तो है नहीं कि चलो मार्केट में लेते हैं उसे बना के तुरंत खा लेंगे। सफलता इंसान की एक बहुत बड़ी उपलब्धि है और जो बहुत बड़ी उपलब्धि होता है उसके लिए तो कुछ तो त्यागना पड़ता है, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। तो यहाँ खोना आपको यही पड़ेगा कि आप थोड़ा रिश्तेदारी सब कम कीजिए, कुछ मेहनत कीजिए, क्योंकि ये सपना आपकी होना चाहिए। तो ये तो आप समझ गए गाइड वीडियो आपको क्यों पढ़ना चाहिए। यदि आप इतना एनालिसिस कर चुके हैं तो आप टेस्ट वीडियो दीजिए। टेस्ट देने से आपको फ़ायदा क्या होगा कि आपको क्वेश्चन टॉपिक वाइज तैयारी हो जाएगा। टॉपिक वाइज तैयारी होने की वजह से आपकी हर वो कमी, जिस कमी की वजह से आप सफल नहीं हो रहे हैं, वो सब पूरा हो पाएगा। तो आप टेस्ट वीडियो भी जरूर दें। यदि फिर भी आपको कहीं ना कहीं कमी लगता है तो आप एक्सप्लेनेशन वीडियो देखिए। एक्सप्लेनेशन वीडियो से आपकी हर वो कमी पूरा होगा। यदि आप फ्रेशर हैं या शुरुआत अभी अभी किए हैं तो आपको तो तीनों वीडियो देखना चाहिए, क्योंकि शुरू में आपको ये समझ में नहीं आएगा सिलेबस में क्या पढ़ना चाहिए, क्योंकि जो आप बुक में जो भी चीज़ पढ़ेंगे नया चीज़ लगेगा ओ ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो दिक्कत होगा। आप मेरा एक्सप्लेनेशन वीडियो, गाइड वीडियो और टेस्ट वीडियो तीनों दीजिए। कुछ दिन दिक्कत होगा, लेकिन कुछ दिन के बाद आपको सिलेबस समझ में आ जाएगा। सिलेबस समझने के साथ ही आपको वो टॉपिक भी समझ में आने लगेगा और एक्सप्लेनेशन वीडियो के माध्यम से आपको ये भी समझ में आ जाएगा, जो भी कमी है उस टॉपिक से ये हो जाएगा। यदि आप में कुछ कमी है तो टेस्ट वीडियो से वो भी पता चल जाएगा, तो आप तो ये समझ गए। चलिए आप क्या करते हैं, देर न करते हुए टॉपिक स्टार्ट करते हैं, कार्बनिक रसायन। कार्बनिक रसायन में छह टॉपिक ही ऐसा है जहां से क्वेश्चन पूछता है। तो पहला देखिए तो हाइड्रोकार्बन। अब हाइड्रोकार्बन नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, जहां हाइड्रोजन और कार्बन का संयोजित रूप बना हुआ, और जो हाइड्रोजन और कार्बन मिलके जो भी वस्तु बने उसका व्यवहारिक लाइफ में उपयोग क्या है। जब भी क्वेश्चन पूछता है कार्बनिक रसायन से तो उसमें उपयोग ही पूछता है, उपयोग के अलावा कुछ नहीं पूछता है, हमेशा उपयोग पूछता है। नहीं हो तो आप सिलेबस उल्टाइए, नहीं तो सिलेबस छोड़ दीजिए, क्वेश्चन बैंक उल्टाइए, क्वेश्चन बैंक में देखिए प्रीवियस ईयर आपको पता चलेगा। हाइड्रोकार्बन के बाद समझिए कि अल्कोहल, आपको अल्कोहल देखना है। अल्कोहल का भी बहुत सारा रूप है और कौन सा अल्कोहल कैसा होता है, कौन सा मृदु अल्कोहल होता है, कौन सा अल्कोहल विषैला अल्कोहल होता है, कौन सा अल्कोहल पीने योग्य होता है, अल्कोहल का क्या उपयोग है और किस किस में उपयोग किया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट है वो है बहुलक। बहुलक देखिए, बहुलक सीधा नाम से होता है बहुलक। बहुलक मतलब क्या होता है? बहुत ज़्यादा। बहुत ज़्यादा अब किसका होगा तो एक ही प्रकार की वस्तु के अणु आपस में मिल जाए जैसे होता ना, एक ही तरह की वस्तु को मिला दे तो बहुत सारा होगा। जैसे कि मार्केट में जाइएगा, तेल तेल का एक पोट पहुंच लीजिए, उसी को एक कार्टून में लीजिए तो वो क्या होगा, बारह पीस आएगा। तो बारह पीस क्या हो गया, वो सम्मिलित रूप में बहुलक हो गया। एक पीस लिए तब उसका एक वास्तविक नाम दे दे, तेल है तो तेल होगा, सम्मिलित रूप में लिए तो वो बहुलक हो गया। तो बहुलक में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है उसका उपयोग, क्योंकि बहुलक का सबसे ज़्यादा उपयोग औषधि में होता है और इसीलिए यहाँ से रिलेट को रिलेट करके क्वेश्चन पूछता है। अगला टॉपिक कार्बनिक अम्ल। कार्बनिक अम्ल नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, कार्बन जिसमें हो, क्योंकि कार्बनिक रसायन टॉपिक ही है तो कार्बन को पूरा टॉपिक कार्बन पे ही टिका हुआ है। कार्बनिक अम्ल मतलब हो गया कि जिसमें कार्बनिक वस्तु तो हो, जिसमें कार्बन हो, लेकिन उसमें अम्लीय गुण हो और उसका व्यवहारिक लाइफ में क्या उपयोग है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछता है। अगला टॉपिक और विस्फोटक पदार्थ। अब समझिए विस्फोटक पदार्थ, बहुत सारे ऐसे भी पदार्थ है जैसे सौरा, वो विस्फोटक पदार्थ है, वो कार्बन के किस रूप रूप में है और किस रूप से मिलकर बना है। सीधा समझिए कि जितने भी विस्फोटक पदार्थ है उसकी क्या उपयोग है, उसको कहाँ और कैसे उपयोग किया जाता है, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। इसके बाद जो लास्ट टॉपिक है वो ईंधन है, जिसको जलाने पर उष्मा उत्पन्न होता है, ईंधन कहते हैं। तो ईंधन समझ गए, ईंधन, इसका भी ईंधन का उपयोग, कौन सा ईंधन का उपयोग किसमें किया जाता है, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। तो ये ये तो टॉपिक हो गया, इसी में आप सबको आ जाएगा अपमार्जक, साबुन। ये तो आप समझ गए कि आपको क्या सब पढ़ना है। ये छह टॉपिक है जो आपको क्या करना है, पढ़ना है। अब ये समझिए कि बीपीएससी में इसमें कितना मार्क पूछा जाता है। देखिए क्वेश्चन बैंक आप देखिएगा तो उनचालीसवें से चौवालीस पैंतालीसवीं तक देखिए तो वहाँ तक ए वन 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 एक एक मार्क का पूछा, लेकिन छप्पनवीं से उनसठवीं से क्या किया, कभी तीन मार्क पूछता है तो कभी दो मार्क पूछता है, एक बार तीन मार्क पूछता है, एक बार दो मार्क पूछता है। और इसी क्रम में यदि छियासठवीं में देखें तो इसमें कितना मार्क का पूछा है, वो दो मार्क का पूछा है। तो आप सड़सठवीं में अनुमान लगा सकते हैं कि कितना मार्क का पूछा जाएगा। हमको लगता है कि सड़सठवीं में तीन मार्क का पूछेगा, लेकिन इस टॉपिक पे आप दो मार्क तो जरूर लगा के रखिए, क्योंकि इस टॉपिक से दो मार्क आपको आएगा। और ये टॉपिक थोड़ा लंबा है, थोड़ा समझने वाला है तो थोड़ा टाइम लगेगा, चार पाँच घंटा पढ़ना पड़ेगा। कहीं शायद आप जल्दी ना समझ पाए तो दस घंटा भी पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आपको सफल होना है इस टॉपिक में, सक्सेस पाना है। यदि आप इस टॉपिक को सही से नहीं समझ पा रहे हैं तो आप एक्सप्लेनेशन वीडियो देखिए, क्योंकि एक्सप्लेनेशन वीडियो में हर टॉपिक को बारीकी से चर्चा कर देंगे, जिससे कि आपको समझने में दिक्कत ना हो। यदि इसमें भी और सारा कोई भी प्रकार का दिक्कत होगा तो फिर से हम इस पर अलग से एक टॉपिक बना देंगे, जिससे कि आपको समझने में कोई भी प्रकार का दिक्कत ना हो। तो आप समझ गए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।